हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगी WhatsApp ऑटो के बारे में कि आप कैसे ऑटो जनरेटेड टेक्स्ट अपने फ्रेंड्स को भेज सकते हो व्हेन या फिर अपने कलीग्स को भेज सकते हो व्हेन यू आर ऑफलाइन. तो सबसे पहले आपने WhatsApp ऑटो को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है, किसी भी ऐप स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हो। टाइप करना है WhatsApp ऑटो, तो अपने आप आ जाएगा रिप्लाई ऐप, ठीक है। ये मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल की हुई है, सिक्स एम बी की ऐप है। Just it will attach with the your WhatsApp business या फिर WhatsApp जो नॉर्मल यूज़ कर रहे हो उसके साथ अटैच होके ये वर्क करेगी। तो आप इसको ओपन कर लो, डाउनलोड करने के बाद ओपन कर लो, ठीक है। यहाँ पे ऑटो सबसे ऊपर आपके पास ऑप्शन आ रही है, आपके पास ये ऑफ होगी तो आपने इसको ऑन कर लेना है, ठीक है। फिर उसके बाद आपका Auto-reply ऑन हो जाता है। जो भी आप अपने कस्टम रिप्लाई बनाना चाहते हो वो ठीक है। अगर आप बिज़ी हो, कुछ भी आपने रिप्लाई भेजना हो, जैसे आपको किसी ने कोई मैसेज भेजा उसके बदले में आप उसको क्या रिप्लाई देना चाहते हो, तो आप यहाँ पे एडिट भी कर सकते हो। जहाँ ये पेंसिल बनी है यहाँ पे क्लिक करके आप इसको एडिट कर सकते हो। और बहुत सारे ऑप्शंस आपके पास होते हैं, इसमें ऑलरेडी भी दिए होते हैं। अगर आप अपने आप से कुछ बनाना चाहते हो तो आप यहाँ पे बना सकते हो। For example someone is sending me voice message, text message या कुछ भी भेजा है हेलो हाय रिलेटेड, तो उनको ये ऑटोमेटिकली जा जाएगा, ये मैसेज जो है उनको ऑटोमेटिकली चला जाएगा। You will get reward soon, या जो भी आप कन्वीनियंट है, आप हिंदी में लिखना चाहते हो हिंदी में लिख सकते हो, पंजाबी में लिखना चाहते हो पंजाबी में लिख सकते हो, any language you can prefer, ठीक है। फिर उसके बाद इसमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि आपने ये जो ऑटो जनरेटेड मैसेज है वो सभी को भेजना है या फिर आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट को भेजना है, या एक्सेप्ट माय कॉन्टैक्ट लिस्ट, या किसी के नंबर आपने अवॉइड करने जिनको नहीं भेजना है। मैंने एवरीवन को रखा है, ठीक है। अगर आप आपने एवरीवन को नहीं डालना है तो आप किसी को भी डाल सकते हो। ग्रुप्स में भेजना है तो ग्रुप्स आप यहाँ से इनेबल कर सकते हो, बट ग्रुप्स में जनरली हम ज़्यादा मैसेज नहीं भेजते, तो इसलिए ग्रुप्स में अवॉइड रखो, ठीक है। तो पर्सनली आप ये जो आपको पर्सनली टेक्स्ट आएंगे उन पे आप ये इस मैसेज चला जाएगा। इसी तरह से आप कस्टम रिप्लाई कर सकते हो, जैसे आपको कोई गुड नाइट गुड मॉर्निंग बोल रहा है, आपके पास इतना टाइम नहीं है, या फिर आप बिज़ी हो, सबको रिप्लाई नहीं कर सकते, so you can choose this option. Hello hi का रिप्लाई, अगर हेलो स्पेसिफिक आपको आ रहा है, हाई रिप्लाई आ रहा है, या फिर कोई भी नेम से आ रहा है आपको, किसी कैसे भी वर्ड्स आ रहे हैं, तो यहाँ पे ऑटो सर्चिंग वर्ड्स मैंने रखे हुए हैं। अगर ये मैसेज आता है तो आपको ये हाँ रिवर्ट उनको ऑटोमेटिकली चला जाएगा, ठीक है। और इनको ऑन रखना है ऊपर, यहाँ पे ऑन रखना है अगर ऑन है, अगर ऑफ़ करना है तो ऑफ़ कर सकते हो, आपकी मर्जी है, ठीक है। You can save your time by this. And टेस्ट रिप्लाई आप चेक कर लो कि आपने जो रखा है वो सही है, जैसे हाय यहाँ पे। एंड आप अपने रिप्लाईज़ को बिफोर अप्लाइंग टेस्ट भी कर सकते हो। तो यहाँ पे टेस्ट रिप्लाई दिया है नीचे, इस पर आपने क्लिक करनी है। क्लिक करने के बाद जैसे मैंने आपको बताया था हाई का रिप्लाई क्या आएगा, हेलो का रिप्लाई क्या आएगा, तो उस तरह से अगर मैं यहाँ पे हाई लिख रही हूँ सो अभी मुझे रिप्लाई नहीं आएगा क्योंकि you have set a time. मैंने वहाँ पे टाइमर भी सेट किया है कि इमीडिएटली आपको रिप्लाई नहीं आएगा, आफ्टर टेन मिनट्स या ट्वेंटी मिनट्स, जितना भी मर्जी आप आवर्स में रख सकते हो उतनी देर बाद रिप्लाई जाएगा। क्योंकि अगर इंस्टेंटली बार बार रिप्लाई जाता रहेगा, वो कुछ भी लिख रहा है आगे, जैसे सपोज़ हेलो लिख दिया दोबारा से, ठीक है, तो फिर इट डजेंट लुक नाइस कि बार बार सेम ही रिप्लाई उनको जा रहा है। तो यहाँ पे इसमें टाइमिंग भी है कि आफ्टर वन आवर और after twenty four five minutes, या फिर आपकी मर्जी आप चूज़ कर सकते हो टाइमिंग कि कितनी टाइम बाद रिप्लाई दोबारा से जाना चाहिए अगर आप ऑफलाइन हो कॉन्टीन्यूसली। तो उसके लिए आप यहाँ पे थ्री डॉट्स पे ऊपर टिक कर सकते हो, यहाँ क्लिक करना है थ्री डॉट्स पे। सो थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद आपके पास ऐसे ऑप्शन आती है, तो आपने इसमें से सेटिंग चूज़ करनी है, दिस वन सेटिंग को चूज़ करेंगे। सेटिंग चूज़ करने के बाद टाइम डिले आ रहा है आपके पास ऑप्शन, ऑटोमेटिक ऑन है, रिप्लाई हेडर आ रहा है, या फिर पासवर्ड आपने लगाना है इसमें, या नाइट मोड रखना है या नहीं रखना है, ये सब आ रहा है। जैसे नाइट मोड नहीं रखते हो आप तो आपके पास वाइट स्क्रीन आती है, ठीक है। तो WhatsApp ऑटो पे आपको जनरली प्राइवेसी रखनी चाहिए, बिकॉज़ क्योंकि आपके रिप्लाईज़ कोई भी अदर चेंज ना कर पाए, ठीक है, कोई भी रिप्लाई चेंज करके कुछ भी मतलब ऑटो जनरेटेड हो सकता है, तो इसलिए आप इसमें प्राइवेसी भी रख सकते हो अगर रखनी है, अदरवाइज़ इसको रिमूव कर सकते हो, ठीक है। सो नाइट मोड अगर आपने रखना है नाइट मोड रख सकते हो, ठीक है, so that you can protect your eyes. So next है हमारे पास, जैसे टाइम डिले मैं आपको बता रही थी, टाइम डिले अगर तो आपने टाइम डिले रखा है, टेन मिनट्स का मैंने रखा है, ठीक है, अदरवाइज़ डोंट डिले, कोई भी डिले ना हो, बार बार अगर हाई जा रहा है तो उसका भी रिप्लाई सेम जाएगा, हेलो जा रहा है तो उसका भी रिप्लाई सेम जाएगा, ठीक है, ये तो आप लोगों को पता ही होगा, जनरली आप लोग यूज़ करते हो। या फिर reply once to the same person, अगर एक पर्सन ने आपको एक बार मैसेज किया तो उसको एक ही बार रिप्लाई जाए, कोई डिले ना हो टाइम में भी, उसके बाद भी ना जाए, सिर्फ एक बार जो मैसेज चला गया आपको ऑटो टेक्स्ट वो सही है, अदरवाइज़ आप टाइम डिले रख सकते हो, ठीक है। टाइम डिले में आपके पास आप जितना मर्जी टाइम डिले कर सकते हो, फिफ्टी मिनट्स कर सकते हो, यहाँ से ऑप्शन आती है मिनट्स एंड सेकंड्स में, सो फिफ्टी नाइन मिनट्स तक आप इसमें कर सकते हो, अप्रॉक्सीमेटली वन आवर का गैप आप दे सकते हो, ठीक है। इस तरह से हम इसको चला सकते हैं। डोंट डिले, डोंट डिले में कस्टम रिप्लाई सेंड होते हैं, वो थोड़ा प्रीमियम में आ जाता है, उसके लिए आपको पे करना पड़ता है rupees ninety nine for life time, तो वो आप छोड़ दो, उसका हमें कुछ ज़रूरत नहीं है इतने ज़्यादा, ठीक है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आप इसको अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करेंगे। Thank you so much and rest the options you can check by.